Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम कुछ स्लैंग वर्ड्स की बात करेंगे। इंग्लिश के वो स्लैंग वर्ड्स जो आप अक्सर इंग्लिश नॉवल में पढ़ते हैं, जो हमें काफ़ी कंफ्यूज करते हैं। हम इंग्लिश लैंग्वेज जानते हुए उन वर्ड्स को नहीं समझ पाते। मैं आपको स्लैंग वर्ड्स और उनके साथ उनका मीनिंग भी बताती जाऊंगी। आप इन स्लैंग वर्ड्स के नोट्स बना सकते हैं ताकि आप जब भी नॉवल पढ़ें तो आपको कोई दिक्कत ना हो। फर्स्ट वर्ड है प्लॉन्कर। प्लॉन्कर का मीनिंग होता है ईडियट। हम इंग्लिश में सिंपल लैंग्वेज में तो ईडियट बोलते हैं, लेकिन जब हम स्लैंग वर्ड की बात करते हैं, स्लैंग में बोला जाता है प्लॉन्कर। नेक्स्ट वर्ड है पॉश। पॉश का मतलब होता है हाई क्लास। जैसे कि जो हाई क्लास एरियाज़ होते हैं उनको पॉश एरिया बोला जाता है। तो ये पॉश वर्ड स्लैंग वर्ड से आया है। नेक्स्ट है टॉफ। टॉफ का मतलब होता है अपर क्लास पर्सन, जिसे हम हिंदी में बड़ा आदमी बोलते हैं। बड़ा आदमी से मतलब है या तो वो अपनी पोस्ट में बड़ा हो सकता है, या अपने पैसे से बड़ा हो सकता है, वेल्थ से बड़ा हो सकता है, अपनी प्रॉपर्टी में बड़ा हो सकता है, तो उसको बोला जाता है। उसको स्लैंग में बोलेंगे toff, toff people. Next word है स्टैग नाइट। स्टैग नाइट का मतलब होता है बैचलर Party. वो Party, वो नाइट Party जो बैचलर्स की होती है, यानी जिनकी शादी नहीं हुई होती, जो कुंवारे लोग होते हैं, उनकी Party को स्लैंग वर्ड में बोला जाता है stag night. Next slang word है डिशी। डिशी का मतलब होता है अट्रैक्टिव मैन। वो आदमी जो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे, गुड लुकिंग लगे, दिखने में अच्छा लगे, उसको स्लैंग वर्ड में बोलते हैं dishy. Next, off licence. Off licence बोलते हैं लिक्विड स्टोर को, जो शराब की दुकान होती है उसको बोला जाता है स्लैंग में off licence. Next, honking. Honking का मतलब होता है वॉमिटिंग। हॉन्क का मतलब होता है वॉमिट करना, उल्टी करना। जैसे कि मैंने यहाँ पर एक एग्जांपल दिया है, he honked all over the floor. इसका मतलब होता है उसने पूरे फर्श पर उल्टी कर दी। यहाँ पर honk as a verb use किया है, तो आप भी इस तरह से इसको यूज़ कर सकते हैं। अगला देखते हैं, it's monkeys outside. इसका मतलब होता है it is very cold, यानी बहुत ज़्यादा ठंड है। उसके लिए स्लैंग में यूज़ करते हैं it's monkeys outside. अगला है टेड। टेड बोलते हैं लिटिल बिट को, कुछ भी छोटी चीज़, या फिर ये स्मॉल चाइल्ड के लिए भी यूज़ किया जाता है, स्पेशली वो चाइल्ड जो बॉय होता है, जो लड़का होता है, छोटा बच्चा होता है, उसके लिए बोला जाता है टेड। अगला देखते हैं मिंगिंग। मिंगिंग का मतलब होता है डिसगस्टिंग, यानी कुछ भी गंदा, कुछ भी बैड स्मेल, स्मेलिंग बैड। इसका भी मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल दिया है। एग्जाम्पल है you are minging, go and take a shower. इसका हिंदी में मतलब होता है आपके अंदर से बदबू आ रही है, जाओ और नहा लो।
नेक्स्ट स्लैंग वर्ड है एयर हेड। एयर हेड बोलते हैं स्टूपिड पर्सन को, यानी जो माइंडलेस होता है, जिसके पास दिमाग नहीं होता, उसको बोला जाता है air head. Next bullshit. Bullshit भी एक स्लैंग वर्ड है, ये अक्सर आजकल बहुत ज़्यादा बोला जाता है, बहुत कॉमन है। इसका मतलब होता है लाई, यानी झूठ, डिसऑनेस्टली। कोई भी ऐसी बात करना जिसकी इंटेंशन धोखा देने की हो। To talk nonsense with the intention of deceiving. तो इस तरह की कोई बात हो जाती है, उस बात को बुलशिट बोला जाता है। जैसे हम कुछ भी गलत काम होने पर या गलत बात होने पर शिट बोलते हैं, ओ शिट ये क्या हो गया। तो इसी तरह से गलत इंटेंशन की टॉक को बोला जाता है बुलशिट। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट स्लैंग वर्ड है catch some rays. Catch some rays का मतलब होता है get some shine. Get some shine का मतलब होता है सनबाथ। हिंदी में इसका मतलब है धूप सेकना, तो उसको स्लैंग में बोला जाता है catch some rays. Next is cheesy. Cheesy बोलते हैं चीप को। चीप मतलब घटिया, जो बहुत ही सस्ती होती है, या फिर आउटमोडेड। आउटमोडेड मतलब आउट ऑफ फैशन, जिसका फैशन नहीं होता है, पुरानी हो चुकी होती है, उसको बोलते हैं स्लैंग में cheesy. Next is chicken. Chicken बोला जाता है कोवर्ड को, जो डरपोक होता है। नेक्स्ट स्लैंग वर्ड है डायनामाइट। डायनामाइट का मतलब होता है पावरफुल, बहुत ज़्यादा ताकतवर। नेक्स्ट is fab. Fab बना है फैब्यूलस से। फैब्यूलस का मतलब होता है वंडरफुल, बहुत ही शानदार, मार्वलस। आगे बढ़ते हैं, next slang word is gomer. Gomer का मतलब होता है डम पर्सन, जो बेवकूफ़ होता है उसको डम बोलते हैं। तो उस डम पर्सन के लिए स्लैंग में वर्ड आता है gomer. Next slang word is goof. Goof का मतलब होता है सिली या फुलिश, फुलिश पर्सन, जिसे हम हिंदी में सनकी बोलते हैं, यानी जिसके पास समझने की पावर नहीं होती है। इसको इस तरह बोल सकते हैं लैकिंग ऑफ गुड सेंस, यानी समझ बूझ की क्षमता ना होना। नेक्स्ट स्लैंग वर्ड भी इसी जैसा है गूफ ऑफ। गूफ ऑफ का मतलब होता है कामचोर, यानी जो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागता है, who waste time और अवॉइड वर्क। तो इस तरह के जो लोग होते हैं, जो कामचोर होते हैं, काम नहीं करते हैं, उनको बोला जाता है goof off. Next is guts. Guts का मतलब होता है करेज, हिम्मत या फिर कॉन्फिडेंस। अगला देखते हैं, अगला है हेरी। हेरी का मतलब होता है डिफ़िकल्ट, यानी मुश्किल, कुछ भी दिक्कत वाली चीज़ को बोला जाता है हेरी। डिफ़िकल्ट से मतलब है हार्ड, जो इजी ना हो, आसान ना हो। अगला वर्ड है हाइपर। हाइपर का मतलब होता है ओवरली एक्साइटेड, इसका मीनिंग अक्सर लोग जानते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बोला जाने वाला वर्ड है। जैसे हम अक्सर बोल देते हैं हाइपर मत हो, यानी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड मत हो। एक्साइटेड का हिंदी में मतलब होता है जोश आना, जोशीला होना। अगला देखते हैं किक बैक। किक बैक का मीनिंग होता है रिलैक्स एंड इंजॉय, यानी आराम से इंजॉय करना, किक बैक। अगला देखते हैं किक ऑफ। इसका मतलब है डाई, यानी मरना। Next is white bread. White bread का मतलब होता है प्लेन, एकदम बोरिंग। प्लेन से मतलब है कोई कलर ना होना, बहुत ही ज़्यादा उबाऊ लगना, कलरफुल ना होना, तो उसको English के स्लैंग वर्ड में बोलते हैं वाइट ब्रेड। अगला देखते हैं अम्पटीन। अम्पटीन का मतलब होता है मैनी, बहुत सारे, काउंटलेस। काउंटलेस से मतलब है इतने सारे कि हम गिन नहीं सकते, तो उसको English के स्लैंग वर्ड में बोलते हैं अम्पटीन। अगला स्लैंग वर्ड है रबिश। रबिश भी आजकल बहुत ज़्यादा बोला जाता है, ये भी काफ़ी लोगों को पता होता है। इसका मतलब होता है not true, एकदम नॉनसेंस। नॉनसेंस से मतलब है यहाँ पर फालतू, यानी जो बेकार होता है, उसके लिए रबिश वर्ड यूज़ किया जाता है। अगला देखते हैं प्रो। प्रो वर्ड भी आजकल बहुत ट्रेंडी है। इसका मतलब होता है समथिंग प्रोफेशनल। जब कभी प्रोफेशनल चीज़ों के लिए कोई भी वर्ड यूज़ करना हो तो उसमें प्रो वर्ड यूज़ किया जाता है। प्रोफेशनल का मतलब तो आप समझ ही गए होंगे। इसका मतलब होता है कुछ भी एक्सपर्ट, मतलब जो किसी भी काम में एक्सपर्ट होता है, या फिर वो बंदा जो किसी भी स्पेसिफिक एक्टिविटी से अपने लिए अर्न करता है, तो उसको प्रोफेशनल बोलते हैं। तो इसके लिए जो स्लैंग में वर्ड यूज़ होता है वो होता है प्रो। सो गाइज़, ये थे कुछ ऐसे स्लैंग वर्ड्स जो हमें सिर्फ नॉवेल्स में या फिर हॉलीवुड English मूवीज़ में देखने को मिलते हैं। इनका मीनिंग अक्सर हमें समझ नहीं आता है, हमें English जानते हुए भी हम इनका मीनिंग नहीं समझ सकते हैं। सो I hope आपको पसंद आए होंगे। पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप इसी तरह की और भी वीडियोस देखना चाहते हैं। मैंने स्लैंग वर्ड्स पर और भी वीडियोस बनाई हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं या फिर आप मेरी चैनल पर प्लेलिस्ट में भी देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।